नमस्कार साथियों। साथियों मैं आज आपको बताऊँगा कि ज़मीन रजिस्ट्री करवाने पर कौन-कौन से वो चार या पाँच जो नए नियम जो हैं, जो आप सभी लोगों को जानना चाहिए, जो कि विभाग द्वारा स्पेशल नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए जारी किया गया है। ठीक है, अब देखिए मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, आप कहोगे तो हमारे एडवोकेट नहीं बताएँगे, हम तो अपने एडवोकेट से जान लेंगे। देखिए साथियों मैं एक चीज़ आपको बताऊँ, एडवोकेट और प्रॉपर्टी डीलर चाहेंगे कि आप इन नियमों को ना जानें। अगर आप आन, इन नियमों को जान गए तो भाई बेईमानी कैसे कर पाएँगे, वो आपको भाई गलत जमीन कैसे बच पाएँगे, कैसे धोखाधड़ी कर पाएँगे। अब देखिए यहाँ पे देखिए, ये 28 नंबर प्लॉट है, रजिस्ट्री संख्या तिरपन जीरो सात, खसरा खसरा संख्या 36 में ये प्लॉट बेच दिया गया था। ठीक है, एक व्यक्ति को, नरेश कुमार को। लेकिन फिर यही प्लॉट गाटा ये जो रजिस्ट्री संख्या चौवन चालीस, प्लॉट संख्या 28, खसरा संख्या 36, देख लीजिए सेम डिस्क्रिप्शन है, ये दूसरी रजिस्ट्री कर दी गई। अब देखिए यहाँ पे देखिए क्या है, विक्रेता के अंश से अधिक विक्रय होने के कारण स्वामित्व विक्रेता शेष नहीं बचता है, दाखिल खारिज कैंसिल। दूसरा वाला देखिए, शून्य अंश से होने के कारण निरस्त किया जाता है, सॉरी ये थोड़ा उस पर हो गया, निरस्त किया जाता है। भाई ये इतनी धोखाधड़ी हो रही है जहां पे लोग बिल्कुल यकीन करते कि भाई ये हमारा पड़ोसी है, हमें सही जानकारी देगा, या मान लीजिए हमारा एडवोकेट है, फिर भी लोगों की धोखाधड़ी, जैसा कि मैंने कल बताया था कि पैंसठ लाख रुपए जो है वो लखनऊ में भाई किस तरीके से धोखाधड़ी हुई है एक व्यक्ति के साथ, पैंसठ लाख रुपए चला गया, तीन साल बाद पता चला कि जमीन फर्जी है और सब बारह साल वगैरह निकलवाया था। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन जान लीजिए भाई, अगर आप जमीन खरीदने जा रहे हैं, खरीदने का प्लानिंग कर रहे हैं या खरीद चुके हैं, फिर भी आप देख लीजिए कि भाई हमारी जमीन सही है कि नहीं, सरकारी वगैरह डबल रजिस्ट्री अंश विक्रय वन फोर्टी थ्री एट्टी ये सब चीज़ें तो नहीं है। ठीक है, वो चीज़ चेक कर लीजिए। और देखिए कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं या अपने ज़मीन का डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं कि आपकी ज़मीन सही है कि नहीं, सरकारी तो नहीं, विवादित तो नहीं, या मान लीजिए म्यूटेशन वगैरह वन फोर्टी थ्री एट्टी, ठीक है, तो आप डॉक्यूमेंट्स भी चेक करवा सकते हैं, बेहतर कानूनी सलाह ले सकते हैं। या मान लीजिए ज़मीन खरीद रहे हो तब आपको चेक करवाना है कि हमारी ज़मीन वो सही है कि नहीं, तो वो भी आप करवा सकते हो कि इस पर कोई फ्रॉड वगैरह तो नहीं है। ठीक है, सावधानी के लिए। अब देखिए ये क्या कह रहा है वो आप जान लीजिए, सबसे जरूरी है साथियों, मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल जानकारी लाया हूं भाई। ठीक है, चलिए अब एक, एक, एक सेकंड और दीजिए मुझे, आपको अच्छे से समझाना है तो थोड़ा इसकी सेटिंग अच्छे से कर लूँ ताकि आपको जो है वो समझ में अच्छे से आए। एक मिनट रुकना आप। ठीक है साथियों, चलिए यहाँ पे देखिए, लेख पंजीकृत से पहले पूर्व सावधान सावधानियां। ठीक है, ये जो है ये जो रजिस्ट्रेशन विभाग जो है उसके द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया। अब देखिए, अचल संपत्ति विक्रय या विक्रय अनुबंध में, ठीक है, या तो मान लीजिए आप एग्रीमेंट कर रहे हो या भाई जमीन खरीदने जा रहे हो, तो क्या है देखिए, क्रेता को फर्स्ट लाइन देखिए, क्रेता को जो जमीन खरीद रहा है, विक्रेता को संबंधित संपत्ति का प्राप्त स्वामित्व एवं अधिकार की जानकारी अवश्य ले लेनी चाहिए। जैसे मान लीजिए ए बेच रहा है तो आपको ये देखना है कि ए के नाम जमीन कैसे आई, कहाँ से मिली थी, इसे दान पत्र में मिली, किससे मिली, और जिसने इसे की है उसका चयन देखिए कि भाई उसको कहाँ से राइट्स था, ठीक है ना। जानकारी अवश्य कर लेनी चाहिए। इसके लिए कृषि भूमि विक्रय होने की जैसे क्रेता विक्रेता की भूमि की खतौनी, ठीक है, अगर कृषक भूमि है तो वहां पे खतौनी अधिकार अभिलेख चेक करें। साथियों मैं एक चीज आपको और बता दूं, अधिकार अभिलेख में श्रेणी नंबर, खातेदार का वर्ग, गाटा संख्या, फसली वर्ष, ठीक है, कितना क्षेत्रफल है, धारा 116, 117, धारा 98, धारा 80, 143, ये चीज चेक कर ले। सारी चीज खतौनी में उन्नीस प्रविष्टियां होती हैं, ठीक है। तो खतौनी बहुत बड़ा होता। और देखिए जैसे मुझसे आप जमीन खरीद रहे हो, मेरे नाम दाखिल खारिज है खतौनी में, फिर भी आप ज्यादा विश्वास मत करिए, हो सकता है मैंने किसी दूसरे को बेच दी हो जमीन और उसने अभी तक दाखिल खारिज नहीं करवाया, इसलिए मेरा नाम अभी भी चढ़ा है, सो कर रहा है, ठीक है, तो वो भी धोखाधड़ी हो सकती है, इसलिए आप वो भी चेक करें, डबल रजिस्ट्री तो नहीं है, ठीक है, खतौनी के साथ साथ। अब भाई मैं एक विशेषज्ञ हूं तो भाई बता रहा हूं आपको, बाकी आपको नहीं मानने की इच्छा है तो मत मानिए, ठीक है, वीडियो स्किप करिए और आप अपना काम देखिए जाके, ठीक है। अब देखिए तीसरा क्या है, खतौनी की नकल प्राप्त कर अंकित विवरणों का सत्यापन संबंधी तहसील में राजस्व अभिलेख कार्यालय अभिलेखों से स्वयं लेना चाहिए। यदि संपत्ति नगरी तथा अर्धनगरी है तो क्षेत्र भवन का भूखंड है तो ऐसे संबंध में नगर पंचायत और नगर पालिका, ठीक है, नगर निगम तहसील के अभिलेखों से संपत्ति के स्वामित्व संबंधी जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे शासकीय अर्धशासकीय संस्थाओं यथा विकास प्राधिकरण या आवास विकास परिषद अन्य द्वारा विकसित योजनाओं में अगर मान लीजिए संपत्ति स्वामित्व संबंधी विवाद नहीं होते हैं, ठीक है, तथा इन योजनाओं में स्थिति में अन्य पक्षकार क्रय की जा रही है तो ऐसी दशा में संस्थाओं अभिलेख भी संपत्ति के स्वामित्व संबंधी जानकारी प्राप्त की जा सकती है। यानी कि साथियों जो सरकारी संस्थाएं होती हैं जो, ठीक है, जो मान लीजिए जो डेवलपमेंट अथॉरिटी वगैरह जो आवास वगैरह बेचती है तो उनमें बहुत कम संभावना होती है, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, खतौनी देखें, रजिस्ट्री चेक करें, स्वामित्व की पूरा चेन चेक करें, पहली चीज़ तो ये चेक कर लीजिए, वरना भाई धोखाधड़ी हो जाएगी। मेरे पास पर डे मैटर्स आ रहे हैं। और देखिए कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं या साथियों मान लीजिए आप कंसल्टेशन करना चाह रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं या खरीद चुके, दाखिल खारिज नहीं हो रहा, अन्य मैटर है, तो आप ये व्हाट्सएप नंबर रहा, ठीक है, व्हाट्सएप नंबर ये दिया गया है, ओनली वन नाइन्टी रुपये फीस पे करके आप सलाह ले सकते हैं, ठीक है। और मान लीजिए कोई ज़मीन खरीदे उसका डॉक्यूमेंट चेक करवाना है तो वो भी चेक करवा सकते हैं, फीस आपको बता दी जाएगी, व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे तब, ठीक है। अब देखिए साथियों, विक्रेता को संबंधित संपत्ति का स्वामित्व यदि किसी पंजीकृत, देखिए लेखपत्र या माननीय न्यायालय आदेश द्वारा किसी विधिक प्रक्रिया द्वारा प्राप्त हुआ है तो क्रेता को स्वामित्व संबंधी विक्रेता प्राप्त करके सत्यापन संबंधी न्यायालय से कर लें। देखिए, अगर ए ये कह रहा है कि मुझे रजिस्ट्री से मिली थी, रजिस्ट्री करवाई थी, तो उस रजिस्ट्री का सत्यापन करें कि वो रजिस्ट्री वहाँ पे दर्ज है कि नहीं, कोई छेड़छाड़ी तो नहीं। वो कह रहा है न्यायालय का आदेश था, तो उस आदेश का सत्यापन करें आप, ठीक है। यानी कि ए जो कह रहा है कि मैं बेच रहा हूं, तो ये चेक करिए कि इसे मालिकाना हक कैसे मिल गया, और ए को अगर बी, ए ने ए कह रहा है हमने बी से खरीदा, बी को कैसे मालिकाना हक मिल गया था, ये चीज़ चेक करें। चलिए आते हैं अपने सेकंड पॉइंट पर। और देखिए, जो लोग कहते हैं कि हम 12 साल से खरीद रहे हैं, हम 12 साल देख लिया हमने, ये निकलवा लिया, भारत प्रमाण पत्र बैंक चेक कर रही है। भाई बैंक धारा 116 117 चेक नहीं करती है, ठीक है, ये चेक नहीं करती। और 12 साल का नीचे पैराग्राफ 3 नंबर पढ़ लेना, वहाँ पे स्पष्ट लिखा होता है कि हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं, ठीक है ना, कार्यालय की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ें भाई चेक करिए ना आप, ठीक है, इसीलिए तो ये वीडियो देख रहे हैं। और देखिए, कोई भी कानूनी सलाह है या ज़मीन खरीद रहे कंसल्टेशन करना चाहते हैं आप, ठीक है, या मान लीजिए साथियों आप कोई डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं तो 190 फीस पे करके आप जो है सलाह ले सकते हैं। अब देखिए, क्रेता को संबंधित भूमि संपत्ति की पहचान, यानी कि जैसे मान लीजिए मैं कह रहा हूं कि मेरा नाम ए है, मैं बेचूंगा, तो ए की पहचान करें, सुनिश्चित करें। भौतिक सत्यापन भी कर लेना चाहिए। देखिए साथियों, अगर मैं एक्स प्रॉपर्टी बेच रहा हूँ, सारे डॉक्यूमेंट सही हैं, फिर भी फिजिकली सत्यापन करना होगा आपको निश्चित। यह पहचान संबंधित भूमि संपत्ति पास आसपास के व्यक्तियों से पूछताछ करके जो है ग्राम सभा राजस्व का नक्शा देखकर संबंधित कॉलोनी का लेआउट प्राप्त करके की जा सकती है, ठीक है। देखिए साथियों, एक चीज़ मैं आपको और कहूँगा कि भाई जब भी आप ज़मीन खरीदें तो वहाँ पे नक्शा भी चेक करें। अब जैसे मान लीजिए साथियों ये है, ठीक है, ये है सड़क हाईवे, ठीक है, ये है गाटा संख्या छः, ये है गाटा संख्या पाँच, ठीक है। मैं आपके पास आया, मैंने कहा ये मेरी ज़मीन है, ये गाटा संख्या पाँच बेचूंगा हम, ठीक है, ये आपको दिखा दिया गाटा संख्या पाँच है, ये ये मैं बेच रहा हूँ। आपने मान लिया कि भाई ये पाँच है, आपने रजिस्ट्री करा ली। जब रजिस्ट्री करा ली तीन महीने बाद पता चलता है भाई पाँच तो ये है, मुझे रजिस्ट्री यहाँ करा दी, दिखा ये दिया था। तो मैं आपसे कहूँगा मैप देखें, और साथियों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई मैप जो है ये प्रॉपर्टी डीलर दिखाते हैं वो ना देखें, इसमें जो काफ़ी झोल रहता है, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स का मैप देखें, ठीक है ना। अगर लेआउट रजिस्टर्ड है तो बात अलग है। क्रेता को विक्रेता की पहचान सुनिश्चित करनी चाहिए। अगर मान लीजिए कोई क्रेता कहता है कि मैं ए हूँ, मैं बेचूंगा, तो ये सुनिश्चित करें कि ये ए है, इसका गांव, पिता का नाम सभी सुनिश्चित कर लें, ये वही व्यक्ति है भाई कि नहीं है, पता चले कोई दूसरा ए बन के बेच दे। अब देखिए यहाँ पे एक मिनट, एक मिनट का समय दें साथियों। और देखिए कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, 190 फीस है, आपको बारकोड भेज दिया जाएगा, फीस पे करके आप कंसल्टेशन कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाहें वो भी करवा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्रेता को संबंधित संपत्ति पर किसी भी प्रकार अथवा संपत्ति के प्रबंध में पूर्व में हुए किसी अन्य सौदे की उपस्थित निबंधक कार्यालय से प्राप्त कर लेनी चाहिए, ठीक है। उप निबंधक कार्यालय नियमानुसार फीस अदायगी तक जो है वो कर दी जाएगी। यानी कि ये कह रहा है कि भाई जैसे मान लीजिए एक्स प्रॉपर्टी खरीद रहे हो आप, ठीक है, ए बेच रहा है आपको, तो इस एक्स प्रॉपर्टी पर कोई लोन, पहला चीज़, एक्स प्रॉपर्टी का कोई लीज तो इन्हें नहीं कर दिया है, एक्स प्रॉपर्टी का कोई सौदा यानी कि करार तो नहीं कर दिया है, ठीक है ना, करार यानी कि एग्रीमेंट, ठीक है, ठीक है ना, ए ने किसी को बेच तो नहीं दिया, ये सारी चीज़ें चेक करें आप, ठीक है ना। अब साथियों आते हैं यहाँ पे नोट, अचल संपत्ति विक्रय में क्रेता द्वारा उपयुक्त सावधानियां स्वयं अपनाया जाना आवश्यक है। विक्रेता स्वामित्व अधिकार संबंधी किसी भी प्रकार के लिए स्टाम्प प्रबंधन उत्तरदायी नहीं होगा। देखिए मैं एक चीज़ बता दूं आपको सबको कि ये प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हो, आपने गलत खरीद ली, ठीक है ना, तो property transfer act section three ये कहता है कि जब आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो आपको जांच पड़ताल आपकी जिम्मेदारी है। वहाँ पे वकील डीलर की जिम्मेदारी, मतलब वकील की जिम्मेदारी नहीं होगी, ना ही रजिस्ट्री ऑफिस की। देखिए साथियों मैं एक चीज़ आपको बता दूं, देखिए कोई नहीं बताएगा कि आप ए वकील से रजिस्ट्री करवा रहे हैं, बी प्रॉपर्टी डीलर से खरीद रहे हैं, निश्चित ए और बी दूसरे को जानते हैं, एक ही तहसील का मैटर होता है। तो ए कभी नहीं बताएगा आपको छोटी छोटी, वकील जो है आपका कभी नहीं बताएगा छोटी छोटी चीज़ें कि इसमें ये कमी है। इसलिए आपको सजेशन दूंगा कि आप मुझसे कानूनी सलाह ले सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, 190 फीस रहेगी, आप कानूनी सलाह ले सकते हैं। आप चाहें, फिर आप चाहें भाई किसी कुछ भी करें, वो आपका मैटर है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ कि अक्सर 90% मिले हुए होते हैं। और दूसरी बात, वो क्यों नहीं बताते, आपको बता दिया कि यहाँ पे ये ज़मीन है वो 143 नहीं है, आपको प्रॉब्लम आएगी। बता दिया कि सेक्शन 98 के नियमों का उल्लंघन है, बता दिया तो आप रजिस्ट्री नहीं करवाओ, रजिस्ट्री नहीं करवाएगा बेचारे की 2000 फीस चली गई, वो आपको इस, इस लालच में नहीं बताएगा। अब हमसे आप चेक करवाएंगे तो मैं क्या जानूंगा आप कहाँ से हैं, कहाँ से नहीं, कहाँ से क्या है, ठीक है। तो मुझसे आप बिल्कुल निष्पक्षता से बात कर सकते हैं, ठीक है ना। और इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं रहेगा, ये आप पढ़ सकते हैं भाई, ये मैंने नहीं बनाया, ये आई जी आर एस स्टाम्प एवं निबंधन जो विभाग होता है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं आप। क्रेता का यह दायित्व है कि अचल संपत्ति स्वामित्व संबंधी समस्त जो भी मान लीजिए वो है वो क्रेता को उपलब्ध करा दे, क्रेता ताकि सत्यापन कर ले, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं, कोई मान लीजिए अपना डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं, उनका सत्यापन कराना चाहते हैं, तो मेरे द्वारा भी आप मदद कर सकते हैं रीचेक के लिए, ठीक है। धन्यवाद साथी।